हाय गाइस, मेरा नाम है Kalpesh Garg और अपने इस वीडियो में आप सभी का मैं welcome करता हूं। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं एक बहुत ही बड़ी समस्या का समाधान लेके आया हूं और वो समस्या ये है कि अगर आप अपने mobile से print निकालना सीख जाएं तो आपकी ज़िंदगी कितनी आसान हो जाएगी। जी हाँ दोस्तों, अक्सर ये होता है कि सारे document जो हैं वो हमारे mobile में होते हैं, फिर mobile से हमें अपने कंप्यूटर में लेना होता है और कई बार ये mobile से कंप्यूटर में लेना और ये भारी दिक्कत का काम हो जाता है, हमें बहुत सारी परेशानियों का सामना करना पड़ता है। तो अगर डायरेक्ट mobile से अगर print निकलने लग जाए तो हमारा काम कितना आसान हो जाएगा। न तो हमें कंप्यूटर में कोई डाटा ट्रांसफ़र करना पड़ेगा और ना ही कंप्यूटर का इंतज़ार करना पड़ेगा कि मेरे पास कंप्यूटर होगा, मैं डाटा उसमें डालूंगा, उसके बाद print निकालूंगा। तो दोस्तों बहुत ही आसान तरीका है, आप अपने mobile को यूज़ करके किसी भी प्रिंटर से print निकाल सकते हैं। पूरी प्रोसेस यहाँ पर मैं बताऊंगा, लेकिन उससे पहले एक खास निवेदन कि अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इसी तरह के उपयोगी वीडियो मैं आपके लिए हमेशा लेकर आता रहता हूँ। तो आइए अब वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों अगर आप अपने mobile से print निकालना चाहते हैं तो उसके लिए आपको दो चीज़ें चाहिए। उनमें से पहली चीज़ तो मैं आपको बता दूं, एक है हार्डवेयर, दूसरा है सॉफ्टवेयर। तो हार्डवेयर में आपको चाहिए ये, इसको बोलते हैं ओटीजी केबल और ये मार्केट में मिल जाती है, सत्तर से अस्सी रुपये में मिल जाएगी। इसके एक तरफ तो आप यूएसबी लगा सकते हैं और ये जो पोर्ट है वो इसको आप mobile में लगा सकते हैं। तो इस तरह की ये जो केबल है वो आपको मार्केट में मिलेगी, आपको ये चाहिए। और दूसरा आपको एक mobile में डालना पड़ेगा सॉफ्टवेयर। तो चलिए कौन सा सॉफ्टवेयर डालना है, क्या करना है, वो मैं आपको mobile की स्क्रीन पर ले जाकर आगे समझाता हूँ।
दोस्तों अब आपको mobile में एक ऐप डाउनलोड करना है। आप प्ले स्टोर ओपन कर लीजिए और सपोज़ करते हैं कि अगर आपका कैनन का प्रिंटर है तो आप लिखिए Canon printer ऐप और यहाँ पर कैनन print, इंकजेट और सेल्फी ये जो दिखाई दे रहा है, आप इस ऐप को डाउनलोड कर लीजिए। अगर आपका एचपी का प्रिंटर है तो आप ये एचपी का जो ऐप है उसको डाउनलोड कर लीजिए। दोस्तों यहाँ पर मेरे पास जो प्रिंटर है वो है Epson का, तो यहाँ पर Epson का आई print जो है ये सॉफ्टवेयर मैं इंस्टॉल कर लेता हूँ। इसको हम क्लिक करेंगे और क्लिक करके इंस्टॉल कर लेंगे। अब दोस्तों इंस्टॉल करने के बाद आगे का प्रोसेस मैं आपको दिखाता हूँ।
दोस्तों अब आपके जो प्रिंटर की जो केबल है, एक केबल प्रिंटर में लगी हुई है और दूसरा मुंह जो आपके कंप्यूटर में लगाया जाता है उस मुंह के अंदर आपको ये ओटीजी केबल लगा देना है। देखिए ये केबल का मुंह है दूसरा वाला, और यहाँ पे मैं ये ओटीजी केबल लगा देता हूँ। अब ये जो आगे वाला मुंह है उसको हम हमारे mobile के अंदर लगा देंगे, जहाँ से हम उस mobile को चार्जर करते हैं उस पिन में लगा देंगे। अब हम सेटिंग में जाएंगे और सेटिंग में ओटीजी का जो ऑप्शन है उसको ऑन कर लेंगे। हर mobile में ओटीजी का ऑप्शन होता है। देखिए यहाँ पर मैंने ऑन कर लिया है और यहाँ पर ये मेरा जो प्रिंटर है वो बता रहा है। जैसे ही मैंने इसको ओके किया, यहाँ पर देखिए मेरा ऐप खुल गया। यहाँ पे ये जो परमिशन मांग रहा है इसको एग्री करेंगे, ओके करेंगे।
अब ये इसके कुछ फीचर्स हमें बता रहा है कि किस तरह से ये काम करेगा, तो इसको हम यहाँ से क्रॉस कर देते हैं अभी ये। अब सीधा सा हमें यहाँ से एक print निकालना है, जितनी भी परमिशन मांग रहा है आप इसको यहाँ से अलाउ कर दीजिए। यहाँ फाइल मैनेजर खुला है, यहाँ से डाउनलोड में जाऊँगा और यहाँ पर मैंने एक pdf फाइल रखी हुई है, तो जिस नाम से है उस लेटर पर मैं जाकर उसे सर्च कर दूँगा और ये उसके ऊपर हम क्लिक कर देंगे। ये रहा शायद, अब ये यहाँ पर खुल गया है। अब नीचे देखिए यहाँ पर एक ब्लू colour का print का निशान है, इसको हम क्लिक कर देंगे। अब ये कह रहा है कि प्रिंटर फाउंड नहीं किया गया है, सेटिंग में जाके प्रिंटर को सिलेक्ट करिए। तो ऊपर देखिए राइट साइड में सेटिंग का निशान है। अब सबसे पहला वाला जो ऑप्शन है उसके ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ पर नीचे देखिए अभी मेरा प्रिंटर जो है वो शो होने लगेगा। ये देखिए प्रिंटर शो हो गया, इसके ऊपर मैं क्लिक करूँगा। प्रिंटर सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर देखिए कॉपीज़ का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, तो यहाँ से हम कितनी कॉपी निकालना चाहते हैं वो यहाँ से हम सिलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद प्रिंटिंग रेंज है, स्टार्ट पेज से एंड पेज, यहाँ पर ये सेटिंग हम यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। print ऑल करके ऑफ करना है, ऑन करना है, वो यहाँ पर दे रखा है। आ, उसके बाद नेक्स्ट है पेज सेटिंग है, आप कौन सा पेज लेना चाहते हैं, ए फोर साइज लीगल, तो आप अपना मनपसंद पेज यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। फिर है मीडिया टाइप, तो यहाँ पर मीडिया टाइप के भी ऑप्शन दे रखे हैं, एनवेलप है और वो दे रखा है। दूसरा है लेआउट, तो यहाँ से आप लेआउट सिलेक्ट कर सकते हैं। और फिर अगला सेटिंग जो है print क्वालिटी, आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। पेपर सोर्स आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं और लास्ट में जो है आप colour यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। तो ये कुछ सेटिंग है जो आप यहाँ से अप्लाई कर सकते हैं। अब दोस्तों सिंपली हम यहाँ से बैक चले जाते हैं और नीचे print का ऑप्शन है, इसको हम क्लिक कर देते हैं और अभी आप देखना कि थोड़ी देर में ये हमारे इस प्रिंटर से print होने लगेगा। एक्चुअली अभी मैं colour की print निकाल रहा हूँ, इसलिए थोड़ा सा ये स्लो वर्क करेगा। अगर आप ब्लैक एंड वाइट print निकालते हैं तो ये फास्ट काम करता है। आप देख सकते हैं कि mobile में प्रोसेसिंग शुरू हो चुका है और इधर से ये print करना भी शुरू हो चुका है। तो ये देखिए मेरे mobile में से ये प्रिंटर काम कर रहा है और यहाँ पर print निकल रहा है।
दोस्तों आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। आज तक के लिए इतना ही, अगले वीडियो में फिर मिलेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय भारती सेना।